पूछा गया है कि कौन सा पॉइंट इस सॉल्यूशन कर्व को सेटिस्फाई करेगा जो कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन कर्व होगा, और इनिशियल कंडीशन दे रखी है आपको y zero equals to one. तो सबसे पहले डिफरेंशियल इक्वेशन को लिख लेते हैं, x y minus x d x plus x plus y d y equals to zero. और अगर हमें इसका सॉल्यूशन कर्व निकालना है तो ये एक बहुत ही सिंपल इक्वेशन दे रखी है। आप क्या करेंगे, y d x minus x d y d x plus x d y plus y d y equals to zero, और आप डायरेक्टली इंटीग्रेट करा दीजिए। यहाँ से अगर आप इंटीग्रेट कराते हैं तो भी सॉल्यूशन कर्व निकाल सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं ये क्या फॉर्म कर रहा है, ये y d x plus x d y, यानी कि एक बार x के साथ डी एक्स है, एक बार y के साथ dy है, plus y d y minus x d x equals to zero. अगर आप यहाँ पर इसको लिखेंगे derivative of x y minus x d x plus y d y equals to zero, और इसका, इसका इंटीग्रेशन अगर आप करते हैं तो इसका जो इंटीग्रेशन है वो क्या आएगा, मैं यहाँ पर इसको यूज कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप dx का इंटीग्रेशन करते हैं तो आपको मिलता है x, अगर dxy का करेंगे तो आपको मिलेगा xy। तो यहाँ से आपको मिलेगा x y minus x square upon two plus y square upon two, और ये हो गया आपका कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। अगर यहाँ पर हम इनिशियल कंडीशन को यूज करते हैं जो कि y zero equals to one है, तो ये टर्म आपकी जीरो हो जाएगी, ये टर्म जीरो हो जाएगी, यहाँ पर आएगा one upon two equals to c, c का वैल्यू आप यहाँ पर यूज कीजिए तो ये हो जाएगा आपका two x y minus x square plus y square, और c का वैल्यू आपका हाफ है तो ये minus one equals to zero. अब आपको चेक करना है कि कौन सा पॉइंट इसको सेटिस्फाई करेगा, तो आप गिवन ऑप्शंस में से एक एक करके आप चेक कर सकते हैं। तो मैं डायरेक्टली c को चेक कर रहा हूँ। यहाँ पर अगर c पॉइंट रखता हूँ two into two into one minus four plus one minus one, ये कैंसिल आउट हो गया और ये भी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, फाइनली वैल्यू जीरो मिल जाएगी, यानी कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा।